नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। वृद्धावस्था pension नई लिस्ट सरकार द्वारा जारी कर दी गई है। जनवरी, फरवरी, मार्च 2024 जो pension लिस्ट है वह रिलीज हो चुकी है। इनको मिले एक साथ दस हजार रुपये। जी हाँ, कुछ ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति हैं जिनके बैंक खाते में सरकार ने एक साथ दस हजार रुपये की धनराशि को ट्रांसफ़र किया है, जो कि हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने वाले हैं। और कई हजार ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति हैं जिनका नाम इस नई लिस्ट में से हटा दिया गया है। उन pension धारकों के लिए एक बुरी खबर भी है। आपका नाम इस नई लिस्ट में शामिल है या फिर नहीं है, आपको कितने पैसे pension के मिल चुके हैं, लिस्ट में आपका नाम है या फिर नहीं, ये सभी चीज़ें आप कैसे घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, वह तरीका हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। और वे कौन से pension धारक हैं जिनको एक साथ दस हजार रुपये की pension राशि दे दी गई है, वे सभी जानकारी हम आपको अपडेट करा देते हैं। देखिए साथियों, सबसे पहले हम यहाँ पर आपको जो नई pension लिस्ट जारी हो चुकी है वर्ष 2023-24 की, यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं। इस लिस्ट, जो ये लिस्ट है इसमें जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की जो pension राशि है वह आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले किस प्रकार से आपको देखनी है, किनको दस हजार रुपये की pension राशि एक साथ दे दी गई है, वह हम आपको प्रूफ दिखा देते हैं। तो चलिए देखिए, सबसे पहले यहाँ पर pension का रजिस्ट्रेशन नंबर होता है pension धारक का, रजिस्ट्रेशन नंबर बोल दीजिए या फिर pension एप्लीकेशन आईडी नंबर आप बोल सकते हैं, बात एक ही है। इसमें pension धारक का नाम मिलेगा इस कॉलम में, इस कॉलम में पिताजी का नाम या माताजी का नाम या पति का नाम देखने को मिलेगा। और यहाँ पर महिला है, पुरुष है, ये आपको यहाँ पर शॉर्ट में लिखा मिल जाएगा। उम्र कितनी है, यहाँ पर उम्र निर्धारित यानी कि जो उम्र है लिखी गई है वह यहाँ पर आपको अपडेट मिलेगी। किस वर्ग में आते हैं, जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी, ये अपडेट देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो आपने मोबाइल नंबर दिया था वह उसकी यानी कि लास्ट डिजिट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर पेंशनर्स का पता, जो एड्रेस आपने दिया था वह देखने को मिल जाएगा। अब देखिए धनराशि देखिए तीन तीन हज़ार रुपये pension राशि यहाँ पर लिखी हुई है। किन लाभार्थियों को मिली है देखिए इसमें साफ तौर पर दिखाया गया है पेमेंट रिलीज में लिखा है आपके आधार लिंक बैंक खाते में वृद्धावस्था पेंशन की धनराशि सफलतापूर्वक हस्तांतरित यानी कि ट्रांसफर कर दी गई है। कृपया अपने आधार लिंक बैंक खाते को चेक करें। जिन किसी यानी कि जिन pension धारकों ने समय रहते हुए आधार बैंक अकाउंट सीडिंग का कार्य अपना कंप्लीट करा लिया था, उन सभी pension धारकों को जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि दे दी गई है, जो कि यहाँ पर साफ तौर पर लिखा गया है। जिन pension धारकों ने अपना आधार अपने बैंक खाते से लिंक नहीं कराया, उनकी pension राशि को रोक लिया गया है और जो अपात्र pension धारक हैं उनके बैंक खाते में pension राशि को ट्रांसफर नहीं किया गया है। सरकार समय समय से सत्यापन करने में लगी रहती है। कुछ ऐसे pension धारक भी हैं जो पहले आ, pension का लाभ ले रहे थे और मृत्यु हो गई है, फिर भी pension राशि सरकार की तरफ से बैंक खाते में ट्रांसफर की जा रही थी। जांच पड़ताल के बाद जब ये पता चला कि वे तो pension धारक है नहीं है जिनके नाम से pension आ रही है, तो उनका यहाँ पर आ, pension हमेशा के लिए बंद कर दी गई है। समझ गए हैं? अब देखिए ये तो आपने समझ लिया कि किन को pension दी गई और किन को pension रोक ली गई है, किसकी pension बंद हो चुकी है। अब देखिए तीन तीन हज़ार रुपये यहाँ पर लाभार्थी को मिल रहे हैं, क्योंकि सरकार एक हज़ार रुपये प्रति महीना के हिसाब से pension से ट्रांसफर करती है। तीन महीने के हो जाते हैं तीन हज़ार रुपये। इस समय जो तीन हज़ार रुपये pension राशि आपको दी जा रही है वह जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की है। समझ आ चुका है? नीचे ले चलते हैं। देखिए तीन तीन हज़ार रुपये हैं। अब कुछ ऐसे pension धारक भी हैं जिनको यहाँ पर बढ़ाकर pension मिली है, यानी कि देखिए दस हज़ार रुपये अमाउंट यहाँ पर आप स्वयं देखिए। जी हाँ, प्रूफ के साथ सभी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। दस हज़ार रुपये की धनराशि pension की सीधे लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर की गई है। उस बैंक खाते में जो आपका बैंक खाता आधार कार्ड से लिंक हो चुका है, उसमें ये धनराशि pension की ट्रांसफर कर दी गई है। और ये देखिए यहाँ पर एक नहीं फिर से दस हज़ार रुपये इन लाभार्थियों को मिले हैं। इसके बाद फिर से नीचे लिए चलते हैं, दस दस हज़ार सरकार लाभार्थियों को दे रही है, रुकी pension ट्रांसफर कर रही है, जो कि हम आपको एक प्रूफ भी दे रहे हैं। अब देखिए इनको बारह हज़ार रुपये की रकम मिली है, बारह हज़ार रुपये मिले हैं, दस हज़ार रुपये भी मिले हैं। आगे चलते हैं और देख लेते हैं। नीचे देखिए तीन हज़ार रुपये सरकार वैसे दे रही है। अब दोबारा से देखिए इनको भी दस हज़ार रुपये pension के मिल चुके हैं। फिर से नीचे लिए चलते हैं। नीचे आने के बाद अब देखिए यहाँ पर ज़्यादातर तीन तीन हज़ार रुपये ही हैं।
पूरा लिस्ट यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं। आपको कितनी pension मिली, क्या आपकी pension रुक रही है? यदि रुक रही है, यदि आपके आवेदन फॉर्म बिल्कुल ठीक है, किसी प्रकार कोई गलतियाँ नहीं हैं, तो जो आपकी जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि है उसी के साथ ही सरकार रुकी pension भी ट्रांसफ़र कर रही है। और यदि आपको जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि अभी तक नहीं मिली तो कृपया कुछ दिनों का वेट कीजिए, ज़्यादा दिनों का नहीं, बस कुछ दिनों का ही। यदि इन दिनों आपको pension मिल जाती है तो अच्छी बात है, अन्यथा समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं आपके pension आवेदन फॉर्म में गलतियां हो रही है। तो ऐसी स्थिति में जो आपका ज़िला समाज कल्याण है, विकास भवन है, वहाँ पर जाकर आप अधिकारियों से बातचीत कीजिए, आपका निवारण वहाँ से ही होगा, तभी आप pension दोबारा से लेना प्रारंभ कर सकते हैं। अब देखिए इनको भी बारह हज़ार रुपये जो pension राशि है वह मिल चुकी है एक साथ। सरकार ऐसा नहीं है रुकी हुई pension भी ट्रांसफ़र करती है। देखिए बारह हज़ार रुपये इनको भी मिल चुके हैं। और देखिए नीचे यहाँ पर एक को नहीं, दो को नहीं, तीन को नहीं, चार या पांच ऐसे pension धारक हैं जिनको बारह बारह हज़ार रुपये pension के एक साथ दिए गए हैं और दो से तीन या चार pension धारक ऐसे हैं जिनको दस दस हज़ार रुपये pension के एक साथ मिल चुके हैं। प्रूफ के साथ सभी जानकारी यहाँ पर हम आपको अपडेट कर रहे हैं। अब देखिए किसी को दो हज़ार रुपये भी मिले हैं pension राशि के और तीन तीन हज़ार मिल रहे हैं। अब देखिए बारह हज़ार रुपये इन लाभार्थियों को मिल चुके हैं। यहाँ पर बारह है, यहाँ पर बारह है। देखिए कितने सारे जो pension धारक है जिनकी pension काफ़ी लंबे समय से रुक रही थी, तो इन लाभार्थियों को रुकी हुई pension सरकार दे रही है, बैंक खाते में इनके ये धनराशि ट्रांसफ़र कर रही है। अब देखिए ये तो आपने देख लिया है कि किन लाभार्थियों को रुकी हुई pension दे रही है। तो देखिए जो लिस्ट हम आपको दिखा रहे हैं ये वृद्धावस्था pension धारकों की है जिनको एक साथ रुकी हुई pension राशि सरकार दे रही है। pension धारकों को आवश्यक भी है जो आ, इनको यानी कि pension मिले, क्योंकि कुछ ऐसे pension धारक हैं जो केवल अपनी pension पर ही निर्भर रहते हैं। देखिए पूरी लिस्ट यहाँ पर हमने दिखा दी है कि सरकार दस हज़ार रुपये भी ट्रांसफ़र कर रही है, दो हज़ार रुपये भी कर रही है, तीन हज़ार रुपये कर रही है और बारह बारह हज़ार रुपये सरकार एक साथ लाभार्थी बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर रही है। अब देखिए ये हमने आपको प्रूफ दिखा दिया। अब आप कैसे इस पोर्टल पर आ सकते हैं और इस नई pension लिस्ट 2024 की अपना नाम देख सकते हैं, कैसे देखा जाता है वह तरीका हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं। तो चलिए किन pension धारकों का नाम कट चुका है वह भी हमने आपको बता दिया है और सरकार किन को pension दे रही है ये भी हमने आपको बता दिया। तो हम यहाँ पर हम अब आपको बता देते हैं कि लिस्ट में अपना नाम कैसे देख सकते हैं। देखिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको लिखना है यूपी pension. यूपी pension लिखकर आपको सर्च करना है। जब आप सर्च कीजिएगा यहाँ पर यूपी pension स्कीम, इस पर आपको क्लिक करना है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ध्यान रखिए सरकारी pension की ऑफिशियल वेबसाइट है। एकीकृत सामाजिक pension पोर्टल यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा। अब देखिए जो वृद्धावस्था नई pension लिस्ट सरकार द्वारा जारी की गई है उसमें अपना नाम देखने के लिए यहाँ पर लिखा है वृद्धावस्था pension, इस पर आपको क्लिक करना होगा योजना के विषय पर। ठीक है, क्लिक हमने किया।
हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद देखिए पेंशनर सूची में आपको लिखा मिलेगा पेंशनर सूची 2023-24, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक हमने किया, अगला पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आने के बाद देखिए उत्तर प्रदेश में 75 टोटल ज़िले हैं। अब इसमें से जो भी आपका ज़िला होगा उस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए 75 है टोटल लिखा हुआ है। अब इसमें से जो भी आपका ज़िला है उस पर आपको क्लिक करना है। हम अपने ज़िले पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। हमने क्लिक किया और हमारे सामने अलग तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका। अब यहाँ से देखिए क्या कह रहा है, जितने भी ग्रामीण क्षेत्र के pension धारक हैं उनको यहाँ पर क्लिक करके अपना विकास खंड का चुनाव करना है, और जितने शहरी क्षेत्र के pension धारक हैं उन्हें अपना नगर निकाय का चुनाव कर लेना है। हम लिस्ट तरीका आपको बता रहे हैं तो किसी एक पर क्लिक कर देते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया है और हमारे सामने अब अगला पेज ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद अब ग्राम, ग्राम विकासखंड के जितने भी ग्राम पंचायत है पूरी लिस्ट यहाँ पर ओपन हो चुकी है। इसमें से जो भी आपका ग्राम पंचायत है उस पर आपको क्लिक करना है। हम किसी एक ग्राम पंचायत पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। क्लिक हमने किया और हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस अगला ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद देखिए इस ग्राम पंचायत में कुल 4 गांव शामिल किए गए हैं लिस्ट में। अब जो आपको यदि आप इस लिस्ट में अपना नाम देखेंगे तो इसमें जो वर्ष 2023-24 की pension लिस्ट है वे आपको अप्रैल, मई और जून की देखने को मिलेगी। इसमें आपको जुलाई, अगस्त, सितंबर की, इसमें आपको अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की जो लेटेस्ट लिस्ट जारी की गई है pension की तो वह आपको देखने को मिलेगी। इसमें यहाँ पर जनवरी, फरवरी, मार्च की। अब आप स्वयं खुद ही समझ गए होंगे कि कौन से क्वार्टर की लिस्ट आपको देखनी है। ये तो pension की पहली किस्त है, ये दूसरी किस्त, ये तीसरी और ये चौथी। उत्तर प्रदेश सरकार साल में यानी कि 4 किस्तों में ये पैसा भेजती है। अब जो लास्ट किस्त ट्रांसफ़र की गई है वर्ष 2023-24 की, तो इस, इस कॉलम में आपको देखने को मिलेगी, यानी कि इस क्वार्टर में। तो देखिए यहाँ पर शून्य शून्य आपको लिखा मिलेगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको देख लेना है। अब यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि हम क्वार्टर फोर्थ की लिस्ट यानी जो लेटेस्ट लिस्ट है वह हम आपको दिखाना चाह रहे हैं, तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं जीरो वाले पर। यहाँ पर क्लिक हमने किया और हमारे सामने देखिए अगला पेज ओपन हो चुका है। अब ओपन होने के बाद यहाँ पर देखिए, जैसे हम आपको बता रहे थे ये pension धारक की आ, सुर में जैसे हमने आपको बताया था इसी प्रकार से ये रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, ये pension धारक का नाम, ये पिता या पति या माता जी का नाम, और यहाँ पर किस कैटेगरी के आ, आप आते हैं, तीन तीन हज़ार रुपये pension के यहाँ पर आप देख रहे हैं। अब देखिए तीन तीन हज़ार रुपये के बाद यहाँ पर जो आपको बता रहे हैं दस हज़ार रुपये भी लाभार्थियों दिए गए हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद बारह बारह हज़ार मिले हैं, दस दस हज़ार रुपये लाभार्थियों को दिए गए हैं। वही पूरी लिस्ट हमारे सामने ओपन हो चुकी है। तो इसी प्रकार से आप भी लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं।
आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूले। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।